हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम अपना स्टार्ट करते हैं आज से एक नया चैप्टर continuity and differentiability, जिसमें हम पढ़ेंगे कि continuity क्या होता है, यानी कि continuity का यूज़ करके हम differentiability को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि continuity को हम आखिर यूज़ ही क्यों करते हैं। इससे पिछली क्लासेस में आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होती है और इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या होती है। इसमें हम क्या फाइंड आउट करते थे, पर्टिकुलर टाइम पे हमारे पास किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड क्या होगी विद रिस्पेक्ट टू उसके टाइम, राइट। मतलब एग्जैक्ट हम उसी टाइम पे हम उसी पॉइंट पे हम उसको फाइंड आउट करते थे। क्लियर है ये बात? तो इसमें भी हम क्या करते हैं, D S upon D T find out करते थे। डी एस, डी एस इसका differentiability का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है? Differentiability का मीनिंग होता है चेंज, राइट, कि उस पर्टिकुलर टाइम पे हमारे पास कितना चेंज हुआ। अब वो चेंज हमारा नेगेटिव, मतलब जब भी हम किसी चीज़ को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो वो हमारे पास एक पॉइंट घट जाती है। वो क्यों? अब देखिए, लेट सपोज कि मेरे पास एक आ, सड़क है, मैं इस पर ट्रैवल कर रही हूँ, राइट। अब देखो, मैं इस सड़क पे ट्रैवल कर रही हूँ, मान लो मेरे को यहाँ से यहाँ तक मेरे को ट्रैवल करना है, तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में तो मैं इसको इजीली फाइंड आउट कर लूँगी कैसे एवरेज स्पीड का फॉर्मूला लगा के, या एवरेज मेरे को वेलोसिटी निकालनी है तो एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला लगा के मैं इसको फाइंड आउट कर लूँगी विद रिस्पेक्ट टू टाइम। लेकिन मेरे को ये नहीं जाना कि मेरे को इस एवरेज में कितनी वो मिलेगी, मेरे को ये जाना कि इस पॉइंट पे मेरे पास कितनी होगी उसकी वेलोसिटी, राइट। तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे जाने के लिए आपको इसी पर्टिकुलर टाइम का चेंज जानना होगा। तो उसको हम एग्जैक्ट फाइंड आउट कैसे करते हैं, इस पे लिमिट लगा के, राइट। और जब हम इस पे लिमिट लगा लेते हैं तब हम इसको इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। इतनी बात क्लियर है? तो जब हम इस पे लिमिट अप्लाई करते हैं, कैसे लिमिट, लिमिट के लिए हम यहाँ पे क्या अप्लाई करते हैं, लिमिट किसके अकॉर्डिंग होती है हमारी, डेल्टा ऑफ टी के according, right. Delta of T के अकॉर्डिंग हमारी जो भी लिमिट होती है उसके अकॉर्डिंग हम अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। डेल्टा टी हम ज़ीरो क्यों लेते हैं, अप्रोचेस टू ज़ीरो क्यों लेते हैं, ये भी क्वेश्चन आता है माइंड में। अब देखो, हमें अब तक हम फाइंड कर रहे थे टी, टी वन से टी टू तक, मान लो कोई भी हमारे पास एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड था, लेकिन जब हम एग्जैक्ट टाइम पे ले रहे हैं तो हमने क्या करना पड़ेगा हमको, जो ये डेल्टा ऑफ टी है ये तो बिल्कुल उसी पॉइंट पे, अब आप सोचो जब आप एक ही पॉइंट पे खड़े हो तो आपकी क्या कोई टाइम पीरियड की स्पीड के अकॉर्डिंग आपका कुछ टाइम पीरियड होगा जब आप एक ही प्लेस पे खड़े हो? नहीं होगा। तो उसको हम अप्रोचेस करवा देते हैं, इसलिए ज़ीरो। और जब हम इसको लिमिट लगाते हैं तो हमारी क्या वैल्यू आ जाती है, D S upon D T, यानी कि एक पर्टिकुलर पीरियड, एक पर्टिकुलर टाइम पे आपकी क्या वैल्यू आएगी या हम फाइंड आउट करते हैं D S upon D T से, यानी कि change in S upon with respect to change in T. इसको ऐसे भी बोल सकते हैं आप। अब देखिए इसको हम समझ लेते हैं कि ये तो यूज़ था कि कैसे हम इसको differentiability में continuity को यूज़ करते हैं। ये कंटिन्यूस चल रही थी गाड़ी और continuity में एग्जैक्ट हमने differentiability का यूज़ कर लिया। अब देखो हम इसको यहाँ पे कैसे यूज़ करेंगे, ये तो प्लस वन का टॉपिक था, यहाँ पे हम इसको कैसे यूज़ करेंगे। तो देखो जब हम बात करते हैं continuity की, तो continuity का मतलब क्या होता है, कोई चीज़ रेगुलर चल रही है, राइट। अब फर्स्ट ग्राफ में आपको क्या दिख रहा है, क्या ये चीज़ आपको रेगुलर दिख रही है? यहाँ पे चल रहे हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, यहाँ पे स्टॉप हो गया और यहाँ पे फिर दोबारा दूसरी जगह से चलना शुरू हो गया। तो क्या ये कंटिन्यूस हो सकता है? नहीं। तो हमारा फर्स्ट केस हो गया फेल। अब देखो सेकंड केस में हमें क्या शो किया हुआ है कि जो हमारा ग्राफ है वो ऊपर जा रहा है, लेकिन हमें ये मिलता हुआ कहीं नहीं दिख रहा। तो यानी कि एक तरह से इसमें भी कहीं ना कहीं गैप होगा, पॉइंट ए के अकॉर्डिंग इसमें कहीं ना कहीं गैप होगा और वो गैप होने के कारण ये भी क्या हो जाता है हमारा डिसकंटिन्यूअस। अब पॉइंट थ्री थ्री देखते हैं, पॉइंट है हमारा ब्लैक वाला। जब हमने पॉइंट थ्री यूज़ किया तो देखो ये हमारा ये चल रहा है ग्राफ सीधा चलता जा रहा है, लेकिन इस पॉइंट पे आके ये ब्रेक मार गया और उसके बाद उसने दोबारा चलना शुरू कर दिया। तो क्या ये हमारा कंटिन्यूस होगा? नहीं, क्योंकि इस पॉइंट पे जहाँ पे हमें वैल्यू चाहिए वहाँ पे ये पॉइंट क्या हो गया, ब्रेक हो गया। अब बात करते हैं हम, हम अपने फोर्थ ग्राफ। फोर्थ ग्राफ क्या कहता है हमारा, इसमें एक पॉइंट चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, लेकिन जहाँ पे हमें एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए वहाँ पे तो वैल्यू मेरी है नहीं, लेकिन उसके ऊपर है, तो मेरे को इसका कोई बेनिफिट नहीं होगा। तो यहाँ पे भी फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस। अब लास्ट पॉइंट हम देखते हैं, लास्ट पॉइंट पे हमें क्या दिया हुआ है, एक मेरे पास ग्राफ है जिसमें मेरी फर्स्ट ऑफ ऑल की मेरी जो लाइन है वो बिल्कुल भी कहीं ब्रेक नहीं हो रही, मेरे को पेन उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, और जो मेरा पॉइंट है वो भी उसी पे है, यानी कि मेरी दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रही हैं। तो इसको हम बोलेंगे continuity, राइट। अब, अब हम बात करते हैं इसकी डेफिनेशन क्या होती है। अब एग्जैक्ट डेफिनेशन के लिए हमें मैथ में, मैथ की तरफ चलना पड़ेगा। मैथ में इसकी डेफिनेशन क्या है, A function is said to be continuous at a point x is equal to a if, एक फंक्शन कंटिन्यूअस कब कहा जाएगा x is equal to a पे, अगर f of a exist। अब देखो इस फंक्शन में f of a exist कर रहा था, लाइन बिल्कुल रेगुलर थी, लेकिन f of a exist कर रहा था नहीं कर रहा था, तो क्या हम इसको कंटिन्यूअस कहेंगे? नहीं कहेंगे। तो सबसे पहले हमारा f of a exist करना चाहिए। इस पे अगर हम, ये मेरा फंक्शन है और फंक्शन पे मेरा a भी लाइन पे आ रहा है, तो यानी कि इसको हम कहेंगे कंटिन्यूअस। फर्स्ट कंडीशन ये होनी चाहिए, और वो क्या होना चाहिए, फाइनाइट, डेफिनेट एंड रियल।
अब देखो पॉइंट तो यहाँ पे भी है, हमारा फोर्थ ग्राफ देखो पॉइंट तो इसमें भी है, लेकिन एग्जैक्ट एफ ऑफ एक्स पे नहीं है, राइट, और ना ही ये फाइनाइट, मतलब एग्जैक्ट जो हमें चाहिए वो चीज़ नहीं है हमारे पास। तो हम इसको क्या कहेंगे कि एफ ऑफ ए एग्जिस्ट नहीं कर रहा। फर्स्ट कंडीशन मेरी होगी फुलफिल। अब सेकंड कंडीशन क्या कहती है, जब भी मैं लिमिट लगाऊं एफ ऑफ एक्स के ऊपर, क्या लिमिट लगानी पड़ेगी मेरे को, एक्स टेंड्स टू ए। मतलब अगर मैं एक्स में ए पुट करूं, लिमिट, लिमिट का मतलब होता है एक प्लेस तक जाना। एक बार इसको लिमिट को क्लियर कर लो। मान लो मेरे पास एक रियल लाइन है और ये मेरे पास रियल लाइन पे कुछ पॉइंट्स हैं, राइट, ज़ीरो वन माइनस वन टू। अब लिमिट क्या कहती है कि अगर मैं ज़ीरो से, मेरा मेन पॉइंट क्या है, ए की जगह मैं लेती हूँ zero, let x is equal to zero ले लेती हूँ, तो लिमिट का क्या कहती है कि अगर मैं इससे एक पॉइंट पीछे लूँ, एक पॉइंट पीछे कौन सा पॉइंट आएगा, zero minus zero point nine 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 nine, अब तो जितने भी आप ले सकते हो उतने ले लो, ठीक है, मतलब इतना माइनर सा डिफरेंस है। क्या ये अप्रोक्सीमेटली ज़ीरो हो गया? इसको मैं अप्रोक्सीमेटली ज़ीरो बोल सकती हूँ, ठीक है। अब जब बात करते हैं इसके पॉजिटिव वाली साइड की, तो मैं इसको लिख सकती हूँ zero point zero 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 zero, कहीं पे जाके हमारा वन टू जो भी हमें वेरिएबल लेना है उसके अकॉर्डिंग हम नंबर लेना है वो ले लेंगे। तो क्या ये बिल्कुल मेरी लिमिट इसके बिल्कुल पास, इसको मैं ज़ीरो ही नहीं बोल सकती लिमिट को, राइट। तो ऐसी कंडीशन में अगर हम लिमिट लगाएँ फंक्शन के बिल्कुल पास वाली, तो वो उसमें उसको अगर हम लिमिट को फंक्शन में रखें तो वो भी एग्जिस्ट करना चाहिए। ये भी मैं आपको ग्राफ की हेल्प से दिखाती हूँ। जो मेरा फिफ्थ वाला ग्राफ है, तो फिफ्थ वाला ग्राफ मेरा क्या कहता है, देखो मेरा पॉइंट था x is equal to A, तो ए पॉइंट ना मेरा इतना सा था बस, जितना मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाया है, बिल्कुल छोटा दिख नहीं रहा होगा आपको, बस ये ए इतना सा था। मैंने इसको थोड़ा सा इधर वाला पॉइंट लिया इसका, वो भी मेरा कहाँ पे आया, अप्रोक्सीमेटली ए में आ गया। और अगर मैंने थोड़ा सा ऊपर वाली साइड का पॉइंट लिया, वो भी मेरा अप्रोक्सीमेटली किसमें आ गया, ए में आ गया। तो वो चीज़ मेरी एग्जैक्ट एग्जैक्ट उस पर लाई कर गई। तो उसको मैं बोलूँगी कि मेरी limit x tends to a put करने पे मेरा एफ ऑफ एक्स एग्जिस्ट कर रहा है, राइट। यानी कि आप समझ गए होंगे कि इसमें क्या करते हैं हम, इस केस में उसके नेबरहुड के एक प्लस और एक माइनस छो, छोटी छोटी सी डिफरेंस पे वैल्यूज़ लेके उसको एग्जिस्ट कराते हैं कि वो मेरा पॉइंट एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। ये जो हमने एफ ऑफ ए और एफ ऑफ ये निकाली है, ये ये मेरी क्या आनी चाहिए, दोनों इक्वल होनी चाहिए। मतलब एक तो लिमिट जो मैंने पुट किया और एक मेरा फंक्शन। अब देखो फिफ्थ में दोबारा देखो क्योंकि सिर्फ मेरे पास यही कंटिन्यूस था, ये तो मेरी एफ ऑफ ए है, ये जो मैंने बीच वाला पॉइंट ड्रॉ किया था, और इसके जो साइड वाला है पीछे वाला, ये मेरा लिमिट है आगे और पीछे वाली, राइट। ये मेरी आगे और पीछे वाली मेरी क्या है, लिमिट, और बीच वाला मेरा पॉइंट था ए। तो ये दोनों क्या हैं, सेम प्लेस पे हैं, तो इसीलिए ये दोनों क्या आगे सेम आ गए, और सेम आ गए तो मेरा फंक्शन क्या हो जाता है, यहाँ से कंटिन्यूस हो जाता है। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। वैसे तो आपको डेफिनेशन पेपर में आती नहीं, लेकिन फिर भी आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए क्योंकि हम इसका यूज़ करते हैं अपने क्वेश्चंस में। फर्स्ट कंडीशन निकालते हैं हम एफ ऑफ ए, सेकंड निकालते हैं उसकी लिमिट, और थर्ड में उन दोनों को इक्वल प्रूफ कर देते हैं। क्लियर है इतनी बात? अब इसके बेस पे ना कुछ थ्योरम्स लगा लो, या फिर आप कह सकते हो कि कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, उनको हम कैसे सॉल्व करते हैं, चलिए वो देखते हैं। तो हमारी फर्स्ट थ्योरम क्या कहती है, if f and g be the continuous function at a. अब देखो एफ और जी को कंटिन्यूस होने के लिए क्या होना पड़ेगा, एफ ऑफ ए एग्जिस्ट करना पड़ेगा, limit x tends to a f of x भी एग्जिस्ट करना पड़ेगा, और दोनों को इक्वल भी होना पड़ेगा। सेम यही केस जी में होना पड़ेगा, जी ऑफ ए भी एग्जिस्ट करना चाहिए, limit x tends to a g of x भी एग्जिस्ट करना चाहिए, और दोनों इक्वल भी आने चाहिए। ये दोनों प्रॉपर्टीज़ मेरी सेटिस्फाई हैं। तो ये क्या कहता है, अगर मेरी दोनों प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई हैं तो मेरा एफ प्लस जी भी क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। इसको ग्राफ की हेल्प से मैं अगर आपको दिखाऊं तो मेरे पास मान लो ये कोई फंक्शन है मेरा, ये है मेरा फंक्शन एफ और यही है मेरा फंक्शन, मान लो मेरा ये फंक्शन एफ था और ये फंक्शन मेरा जी था। अगर मैं इनको प्लस कर दूं, देखो लाइन तो एक ही है ना, continuity भी बन रही है, तो एफ और जी भी क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। ये तो बहुत दूर हो गया, आप इसको बिल्कुल पास पास ले लो, तब भी आपका ये क्या शो करेगा, continuity शो करेगा। ठीक है, अब चलते हैं सेकंड पॉइंट पे। अब इनको पढ़ने का तरीका देखते रहो आप साथ साथ कि इनका जो डिफरेंस है वो भी मेरा क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। कब, जब मेरा एफ और जी दोनों के दोनों कैसे फंक्शन है, कंटिन्यूस है, राइट। अब तीसरी प्रॉपर्टी क्या कहती है कि अगर मैं फंक्शन एफ को किसी कांस्टेंट सी से मल्टीप्लाई कर दूं तो वो भी क्या होगा, कंटिन्यूस। अब देखो इसको भी मैं अगर ग्राफ पे शो करना चाहूँ, मान लो मेरा ये एफ ऑफ ए है, फंक्शन ऑफ ए है, और ये मेरा ए पॉइंट था, इस पे मेरा फंक्शन कंटिन्यूस है, तो अगर मैं इसको किसी सी से मल्टीप्लाई कर देती हूँ, मान लो मेरे मैंने ए को किसी सी से मल्टीप्लाई किया तो इस पे भी मतलब सी से मल्टीप्लाई कर दिया यहाँ पे, तो तब भी ये फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूस होगा, क्योंकि किसी भी इसको इन्फिनिटी से तो मल्टीप्लाई करेंगे नहीं। सी क्या है, ऐसा कांस्टेंट है जो रियल नंबर है, मतलब इसको हम एग्जैक्ट कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। अब एफ और g is continuous, f into g भी क्या होगा, कंटिन्यूस होगा, और एफ डिवाइडेड बाय जी भी क्या होगा मेरा, कंटिन्यूअस फंक्शन होगा। ये तो बिल्कुल इजी इजी सी प्रॉपर्टीज़ हैं, जब हम इनको क्वेश्चंस में अप्लाई करेंगे तो आपको इसको ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, keep watching and stay tune with us if you like the video.